हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है अर्पित और आपका स्वागत है हमारे और आपके अपने चैनल पर Yeh Dekho. वीडियो शुरू होने से पहले रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और वीडियो पसंद आए तो लाइक भी कीजिए और हमारी वीडियो को और बेहतर बनाने के लिए कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक जरूर दें। दोस्तों, जब भी हम ट्रैवल करते हैं तो हमारे दिमाग में सिर्फ और सिर्फ दो चीज़ें आती हैं कि हमारा सफ़र कंफर्टेबल हो और ज़्यादा लंबा ना हो। इसलिए हम में से कई ज़्यादा लोग एयरप्लेन्स में सफ़र करते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं इस आरामदायक सफ़र के पीछे कुछ और कुछ राज छुपे होते हैं। जैसे हम बैठते हैं तो हमें बताया जाता है कि मोबाइल स्विच ऑफ कर ले, क्योंकि मोबाइल से निकलने वाले सिग्नल पायलट के कम्युनिकेशन सिस्टम को डिस्टर्ब करते हैं। लेकिन सच बात तो ये है दोस्तों कि प्लेन में शांति बनाए रखने के लिए और एयर होस्टेस डिस्टर्ब ना हो, इसलिए हमें फ़ोन स्विच ऑफ करने के लिए कहते हैं। प्लेन में बैठने के बाद एयर होस्टेस हमें ऑक्सीजन मास्क के बारे में बताती है, लेकिन वो मास्क सिर्फ और सिर्फ 15 मिनट तक के लिए ही ऑक्सीजन देते हैं। अगर आपको ये बताया जाए कि आपके प्लेन का पायलट सो गया है अपनी थकान मिटाने के लिए, तो वो प्लेन को ऑटो पायलट पर कर देते हैं। दोस्तों, बिजनेस क्लास में बहुत ज़्यादा रिस्क होता है, क्योंकि प्लेन क्रैश के टाइम बिजनेस क्लास में जो रहते हैं उनका बचने का चांसेस बहुत ही ज़्यादा कम होते हैं। हर उड़ान से पहले एयर होस्टेस द्वारा सीट के अंदर लाइफ जैकेट और अन्य सेफ्टी इक्विपमेंट्स के बारे में बताया जाता है और ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि टेक ऑफ से पहले हम सब कुछ चेक कर लें ताकि आगे जाके कोई भी दिक्कत ना हो। आशा करता हूँ आपको हमारे वीडियो बहुत पसंद आई होगी और जाने से पहले वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।